ओम नमस्षिवाय हर हर महादेव भगजनों आज हम सुनेंगे सावन मास का महत्यम अध्याई तेरा बगवान शंकर संतकुमार से बोले अब मैं तुम्हें शावन सुकल चतुर्थी पर किया जाने वाला वर्थ दूरगा गनपती वर्थ के बारे में बताता हूं ते लोग में परसिद इस वर्थ को माता भगवती ने शर्दा पुरुप किया था और इस वर्थ को सरस्वती इंदर विश्नु कुद्बेर अन्य देवता मुनी गंदर की नरादी भी कर चुके हैं ये वर्थ सब परकारों के पापों को नष्ट करने के लिए किया जाता है। पर प्रात्रा करें इस सवर निर्मित पर्तिमा में विगन विनाश गनेश जी का आखवान करना चाहिए इसमें जिससे वो पधारे रतनों से जडित उत्तम सिंगासन पर बैठने के लिए देता हूँ आप इसे सविकार करें ऐसा गनेश जी को बोलें हे माता पारवती के पुतर हे शिव व्यापनी हे सनातन मैं आपको परणाम करता हूँ मेरे विगनों का नाश करें हे सूर्सरेष्ट लाल चंदन चरजिस्ट मैंने भगति पूरक वन अक्षतों को चड़ाया है आप इसे सविकार करें लोकों के अनुग्रह के लिए तधा दान रिलाइची उत्पान आपको समर्पित कर रहा हूँ हे गनेश्वर हे गनारक्ष हे गजानन हे गोरी पुतर मेरा वर्त आपके परसाद से परिपूरन हो जो पांचों प्रानी पांच वरस्ता के इस वर्त कर उदापन करता है वे अपने मनवांचित पधार तो धता वस्तों क प्राप्त कर लेता है और अंत में देत्या कर मेरे लोग को प्राप्त करता है यदि इस वर्त को कोई तीन वर्स तक करे तो उसे सबसिद्या प्राप्त हो जाती है और अंत में वे पर लोग को जाता है इस उत्तम वर्त को जो प्रानी उदापन के बिना करता है यदावीदी पूरा वर्थ करने पर विसको उसका फल हो जाता है, उद्यापन आवश्य करना चाहिए, उद्यापन के दिन तिलों के जल में मिलाकर सनान करें, फिर गनेजी की एक पल या आधा पल या चोधाई पल की सोने की मुर्टी बना कर तो उसको पंच गवेत द्वारा सनान कराकर से पूजा करनी चाहिए, निमलिक्त मंतर द्वारा पूजन करना चाहिए, ये गनाधीश, ये हुमासुत, ये विगन विनाइशक, आपको नमस्कार है, ये विनायक, ये इशपुत्र, ये सवरसज़्दी परदायक, ये हे मुशक वहन, ये कुमारगुरोव, आपको नमस्क ये सबी नामों से अलगलग पूजन करना चाहिए पहले दिन अधिवासन करना चाहिए दूसरे दिन प्रात्यकाल हावन करें और ग्रेह हूम कर दुर्वा और लड्डू से परधान हूम करना चाहिए दूब तथा लड्डू के हूम के बाद पुर्णा हावती करके अचारे त सार अधिक्स दूद देने वाले गाएं तथा बच्छडे का दान दे ऐसा वर्थ करने से मुनुष्य की सभी मनों कामनाई पूरी हो जाती है मैं अपने पीरे पुत्र के वर्थ करने वालों की सभी सुक परदान कर देता हूँ अंत में सद्धिकती को प्राप्त हो जाता है बो झालर अजो कर देता है झाल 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 झाल